इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं श्रीमती कांति देवी जैन, श्री अनिल कुमार, श्रीमती बबीता जैन, श्री सिद्धार्थ, श्रीमती सुप्रिया जैन, सौम्या जैन, सावी जैन, प्रकाश साइकिल परिवार, कटनी।
वीरायन प्रवचन माला में अब आप सभी को मुनिराज महावीर के एक विशेष प्रसंग को सुनना है। मुनिचर्या में आहार और विहार का क्रम रहता है, फिर सामान्य मुनि हो अथवा तीर्थंकर भी क्यों ना हो, आहार विहार की चर्या से सभी जुड़ते हैं। ऐसा लिखा गया है कि छह महीने के उपवास का नियम पूरा करके मुनिराज महावीर आहार चर्या के लिए निकले। आहार तो कहीं ना कहीं होगा ही होगा, लेकिन योग कहाँ का बनता है ये भी बड़ा महत्वपूर्ण विषय है। युग के आदि में मुनिराज आदिनाथ भी आहार चर्या को निकलते थे। विधि के अभाव में कोई समझ ही नहीं पाता था कि ये मुनिराज बस्ती में क्यों आ रहे हैं, इन्हें किस बात की आवश्यकता है। और मुनिराज आदिनाथ बस्तियों में आकर के बिन आहार के वापस चले जाते थे। लंबे समय के बाद सुयोग राजा श्रेयांश को बना था। यहाँ पर मुनिराज महावीर भी अपने उपवास की पारणा के निमित्त बस्ती में विहार कर रहे हैं। देखो, एक ऐसा संदर्भ है जो संदर्भ सबको बहुत भावुक करने वाला है। आहार दान जिसने दिया ऐसी चंदन वाला, उसका प्रसंग भी समझना बहुत जरूरी है। चंदन वाला महाराजा चेटक की पुत्री थी, सबसे छोटी पुत्री थी। लाड़ प्यार में पली, यौवन अवस्था को पाकर के राजमहलों का सुख भोगते हुए वह किसी एक समय अपने महल के उद्यान में खेल खेलने में रत थी, जिसे संस्कृत में क्रीड़ा क्रीड़ा कहा जाता है। और उम्र में जैसे उद्यान बगीचों में सभी खेलते कूदते रहते हैं, वह भी अपने उद्यान सुरक्षित निश्चिंत था। कोई एक विद्याधर आकाश मार्ग से जा रहा था, वह अपनी पत्नी के साथ था, लेकिन उसका ध्यान जैसे ही गया कुमारी कन्या पर, उसका मन मोहित हो गया, व्याकुल हो गया और उसने सोचा हमारी सहधर्मिणी साथ में है, अभी जमेगा नहीं। तो वो वापस अपने नगर लौटा और अपनी विद्याधरी स्त्री को महल में छोड़ा। अपना रूप उसने विद्या के बल पर बना करके और विद्याधर को बिठा दिया और वापस आ गया। यहाँ पर चंदना का हरण उसने किया। जब ले जा रहा था तब महल में विद्याधरी को ये बात समझ में आ गई, क्योंकि वो भी विद्याधरी थी। शरीर का आकार बैठा हुआ है लेकिन हलन चलन कुछ नहीं है, चेतना नहीं दिख रही। इसका मतलब हमारे स्वामी ने हमको धोखा दिया है और वो कहीं निकल गए। इधर विद्याधरी ने बैठी हुई उस विद्या को पैर से ठोकर मारी और ठोकर खा करके वो विद्या भाग गई। पुनः इस विद्याधरी ने अनुमान लगाया कि मेरा पति कहाँ गया होगा। आलोकनी विद्या के बल पर उसने देखा कि हमारा पति इस समय कहाँ है, तो आलोकनी विद्या ने बता दिया कि तुम्हारा पति तो चंदन वाला का हरण कर रहा है। ओहो, क्रोध से संतप्त हुई वह विद्याधरी आकाश मार्ग से उसी स्थान पर पहुंच गई जहां विद्याधर चंदनवाला का हरण करके ले जा रहा था।
अपनी पत्नी को आता देखकर विद्याधर डर गया और जैसे ही इसने फटकारा ललकारा तो डर करके विद्याधर ने पर्ण लघवी विद्या के साथ सीता को छोड़ दिया, पर पर्ण लघवी विद्या के साथ चंदन वाला को छोड़ दिया और धीरे धीरे करके चंदन वाला घनघोर वन की अटवी में गिरी। यहाँ विद्याधर भाग गया। उस जंगल में कोई भी नहीं। कुछ समय उसका ऐसे ही बीता। भीलों का कालक नाम का एक भील वहां पर आया। उसने चंदन वाला को देखा, उसे लगा इस घनघोर जंगल में ये कन्या कहाँ से आ गई। उसके मन में थोड़ा सा सरल भाव आया। यहाँ चंदन वाला ने भी उसे निकट आया देखकर धर्म के रूप में संबोधित किया, उसके मन में धर्म के भाव जागृत कराए और अपने कुछ आभूषण देकर के उस कालक नाम के भील को संतुष्ट कर दिया। वह कालक भील उस चंदन वाला को वहां से ले जा करके अपने भीलों के सरदार, जो भीलों में मुखिया माना जाता है, सिंह नाम के उस भील के लिए चंद चंदन वाला को सौंप दिया। चंदन वाला वहां रहने लगी। उस सिंह नाम के भील, सरदार भील की माँ थी, परिवार था। माँ ने चंदन वाला के लिए बहुत स्नेह से रखा, संभाल करके रखा, लेकिन भील के सरदार के मन में काम का भाव आया। उसने प्रयत्न भी किया, लेकिन माँ ने ये कहते हुए कि ये धर्म कन्या है और यह तुम्हारे लिए योग्य नहीं है, उसे डांट फटकार करके शांत किया और वह भीलों का सरदार भी शांत हो गया। उसने फिर कोई प्रतिकार नहीं किया। कुछ समय बीता, चंदन वाला सुखपूर्वक वहां रह रही थी, खान पान उसका उचित था, लेकिन इसे लगा कि मेरी माँ के रहते हुए मेरी इच्छा की पूर्ति होगी नहीं और इसे घर में रखने से कोई फायदा नहीं है, क्यों ना हो बड़े शहर में ले जा कर के इसे किसी सौदागर को बेच दिया जाए, अपने को पैसा मिल जाएगा। ये ठीक उपाय उसे लगा और उसने एक दिन अपनी माँ को कह कर के कि इसे मैं बेच करके आता हूँ। चंदन वाला को बेचने के लिए कौशाम्बी नगरी ले गया। कौशाम्बी नगरी में व्यापारी सौदागर के पास गया और उस सौदागर के लिए अच्छी खासी रकम पैसा लेकर के और चंदन वाला को सौंप दिया। उस समय गुलाम प्रथाएं चलती थीं, दास प्रथाएं चलती थीं। अगर कोई व्यक्ति किसी के अधीन हो गया तो वह उसे खुले बाजार में कहीं भी बेच सकता था, इसमें कोई बाधा अवरोध नहीं थे। चंदन वाला उस सौदागर के हाथ लगी। सौदागर ने भी सोचा कि मैंने जैसे जितने में से खरीदा है, अगर इसे ले जा कर के मुख्य बाजार में बेचा जाए तो इससे कई गुना ज़्यादा पैसा मेरे लिए मिलेगा। इस लोभ में आकर के वह सौदागर चंदन वाला को कौशाम्बी नगरी के मुख्य बाजार में ले गया और एक जगह खड़ा हो गया। देखो, विचार तो करो, राजघराने की राजकन्या कितने सुखों से पली, कितने आनंद में रही और अशुभ कर्म का उदय आया तो उसका हरण हो गया। उसके परिवार पर क्या बीती होगी जिसके दस भाई थे, पिता बज्जी संघ के अध्यक्ष थे महाराजा चेटक, इतने बड़े घर से, राजघराने से चंदन वाला का हरण हो गया। परिवार आकुल व्याकुल है। चंदन वाला भी अपने भाग्य को कोस रही है, लेकिन उपाय कुछ भी नहीं। घर में रहने वाली मासूम चंदन वाला भीलों के परिवारों में रही और आज कौशाम्बी नगरी के मुख्य बाजार में बिकने के लिए खड़ी है। देखो, विधि का विधान, कर्म की विचित्रता, कितनी बड़ी परेशानी उस राजकन्या पर आई।
उसी समय मंदिर से वृषभ दत्त सेठ जी अपने घर वापस जा रहे थे। रास्ते में जैसे ही सेठ जी की नज़र पड़ी, उन्होंने गौर से देखा तो लगा, अरे इतनी सुंदर सुकुमार कन्या यहाँ बाजार में बिकने के लिए खड़ी है, सौदागर कीमत लगा रहा है, भाई मामला क्या है जरा पता तो करो। वृषभ दत्त सेठ धार्मिक थे, पूजा पाठ करना, मंदिर जाना उनका धर्म था। देखते ही उनके मन में आया कि ये कोई राजघराने की कन्या मुसीबत की मारी यहाँ आकर के खड़ी हुई है, क्यों न हो इस बाजार की समस्याओं से इसे बचा लिया जाए। और उन्होंने सौदागर से कीमत पूछ ली। सौदागर ने पहले तो सेठ जी को देख करके कहा कि सेठ जी आपका यहाँ क्या काम, आप धार्मिक हैं, आप अपने कार्यों में लगे, ये बाजार तो सौदागरों का है और ये तुम्हारे कोई काम की नहीं। नहीं, फिर भी सेठ जी ने कहा नहीं, मुझे आवश्यकता है और आप तो इस कन्या की कीमत बताओ, मैं इसे खरीदूंगा। क्योंकि सेठ जी के मन में खरीदने का भाव इसलिए आया कि सेठ जी के पास संपदा तो थी, धन पैसा था, लेकिन संतान नहीं थी। धन पैसा था लेकिन संतान नहीं थी। संतान की प्राप्ति के लिए उन्होंने अनेक उपाय किए, लेकिन भाग्य ने साथ नहीं दिया। सेठ जी ने मन बनाया, क्यों ना हो इस कन्या को खरीद करके अपनी ही कन्या बना लिया जाए। सेठ जी ने मुँह मांगा दाम दिया और चंदन वाला को अपने साथ ले लिया। अब देखिए, एक राजघराने की कन्या अपरिचित अवस्था में किस किस के पास से कहाँ कहाँ तक आगे बढ़ रही है, परेशानियां आ रही हैं, लेकिन चंदन वाला का भाग्य, उसका धर्म उसकी रक्षा कर रहा है। अभी तक उसकी रक्षा होते आई। सेठ जी मिले, माँ मूला सेठानी, भद्रा सेठानी और सेठ जी धार्मिक भाव रखते थे, लेकिन चंदन वाला जैसी राजकन्या को देख करके सेठानी के मन में आया कि सेठ जी क्यों लेकर के आगे।
तरह तरह की शंकाएं कुशंकाएं सेठानी के मन में आने लगीं और सेठानी उन सब बातों को अंदर रख कर के ही अपने कार्य में संलग्न रहती, व्यवहार बना करके रखती। ये अपनी ही बेटी है, इसका ध्यान रखना। लेकिन इसके पहले होता ये है कि किसी कार्यवश सेठ जी बाहर गए थे, थके हुए थे, धूप का समय रहा और हारे थके जब घर आए वापस तो उन्होंने आवाज़ लगाई। पहले सेठानी को आवाज़ लगाई, सेठानी किसी कार्य में व्यस्त थी। फिर घर के नौकर चाकरों को आवाज़ लगाई, वो भी सब निश्चिंत थे। बाद में चंदना को आवाज़ लगाई, चंदना ने आवाज़ सुनी और वो आ गई। सेठ जी ने कहा, मैं बाहर से हारा थका आया हूँ, प्यास बहुत लगी है, पानी लाओ, हाथ पैर भी धोऊंगा और पानी भी पीऊंगा। कुमारी कन्या चंदन वाला पानी लेकर के आई। पिताश्री ने हाथ पैर धोए, चंदन वाला ने पानी पीने को दिया। चंदन वाला जब पैर धुलाने के लिए पानी दे रही थी तो उस समय उसके केसों का कलाप गुच्छा कंधे पर से निकल करके पानी में लग गया। पिताजी ने सहज ही स्नेहवश उस चोटी के लिए उठा करके पीछे कर दिया। इतना कर ही रहे थे कि उसी समय सेठानी आ गई और सेठानी को जो मन में उसके विकल्प चल रहा था उस भाव की पुष्टि हो गई। क्रोध में भी आई, शंकाएं कुशंकाएं भी की, लेकिन सामने कुछ कहते नहीं बना। बात आगे बढ़ी, दिन बीतते गए। किसी एक समय सेठ जी व्यापार के लिए आगे बढ़े और सूचना देकर के कि चंदन वाला का ध्यान रखना, और सेठ जी व्यापार को आगे बढ़ गए। देखो, सहज रूप से किए गए कार्य भी कभी-कभी लोगों को बड़े विकल्प का कारण बन जाते हैं, बड़े विकल्प का कारण बन जाते हैं और उन विकल्पों में तमाम तरह की कल्पनाएं और जुड़ जाती हैं।
यही बात ये कहानी आप सबको बतला रही है। सेठ जी तो कितने स्नेह भाव से उसे कन्या मान करके बाजार से खरीद करके लाए, घर में बालिका की तरह रखा, स्नेह भाव दिया, सुविधाओं पर ध्यान दिया, लेकिन सेठानी को संदेह का कारण बनता गया, बनता गया, बनता गया। और एक दिन आया जब सेठ जी बाहर गए हैं तो सेठानी को बदला लेने का मौका मिल गया।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे श्रीमती कांति देवी जैन, श्री अनिल कुमार, श्रीमती बबीता जैन, श्री सिद्धार्थ, श्रीमती सुप्रिया जैन, सौम्या जैन, सावी जैन, प्रकाश साइकिल परिवार, कटनी।